नमस्कार, बिहार पे चर्चा अभिषेक तिवारी के साथ। और देखिए, चर्चा महाराष्ट्र की हो रही है और उसके बाद बिहार की चर्चा होने लगी है। महाराष्ट्र के नतीजे के बाद जो भी वहां पर हुआ है घटनाक्रम कल, उसके बाद अगली चर्चा यही है कि जो महाराष्ट्र में हुआ वो अब बिहार में होने जा रहा है। और बड़ी चर्चा है कि जेडीयू में टूट हो रही है, नीतीश कुमार फीडबैक ले रहे हैं अपने सांसदों से। क्या खबरें हैं अभिषेक जी वहां से, पटना से?
सबसे पहले तो harsh ki baat के सभी दर्शकों को जय श्री राम, प्रणाम, नमस्कार। सर, ये खबर एक्चुअली महाराष्ट्र में पहले हो गई, लेकिन खबर पिछले चार दिन से चल रही है। जब से एमएलसी से मीटिंग हुई, फिर एमएलए से, और अब अब सांसदों से मीटिंग हुई, तभी से ये खबर है। लेकिन इस खबर की शुरुआत एक्चुअली में पता है सर कहाँ से हुई? जिस दिन महागठबंधन की पूरी मीटिंग थी, सब लोग गए, हाँ तेईस जून को सब लोग आए।
तेईस जून।
पहले लालू प्रसाद यादव से मिलने जाते थे, नीतीश कुमार शायद लोग कह रहे हैं कि महागठबंधन की बैठक में शामिल नहीं होते अगर व्यक्तिगत रूप से लालू प्रसाद यादव लेने नहीं गए होते। नीतीश कुमार ने बहुत सारे नेताओं को रिसीव तक नहीं किया। वो एक अलग, जब मैंने बोला था ना सर, जब नीतीश कुमार अचानक से वनवास टाइप के मोड में चले जाएं तो समस्याएं बातचीत होने लगती है बिहार के सत्ता के गलियारों में। ऐसा बड़े बड़े पत्रकार आप देख रहे होंगे पिछले चार पांच दिनों से नीतीश कुमार के संदर्भ में ये बात कर रहे हैं। लेकिन जब भी इस प्रकार की बातें आम हो जाती तो मैं थोड़ा सत्ता के मतलब धुरी के विपरीत सोचने लगता हूं राजनीति में बिहार के।
लेकिन उस समय तो खबर ये थी कि बीमार हो गए हैं इसलिए एक्टिव नहीं है, खबर तो ये आई थी मीटिंग से दो तीन दिन पहले।
देखिए तो सर दो, 2017 में भी तो बीमार ही हुए थे जब नालंदा में चार दिन के लिए अज्ञातवास में चले गए थे।
देख,
होते तो ये बीमार ही हैं, लेकिन मेरा ये मानना है कि सर टूट जो है जदयू में संभव नहीं है। जब भी जदयू अगर कुछ करेगी तो नीतीश कुमार ही पलटी मार सकते हैं, टूट नहीं हो सकता। नीतीश कुमार के विधायकों को या सांसदों को तोड़ना वो बहुत टेढ़ी खीर है। शरद पवार के साथ हो सकता है, मैंने बहुत पहले भी कहा था कि किसी के साथ हो सकता है, लेकिन ये तो हॉर्स ट्रेडिंग के चैंपियनशिप में भी मतलब जिसको कहते हैं ना कि जब विम्बलडन विम्बलडन पीट सैम्प्रास एक समय सोलह ग्रैंड स्लैम जीत गया था तो लोगों ने कहा था कहा था कि कभी कोई तोड़ नहीं पाएगा। लेकिन ये हॉर्स ट्रेडिंग के फेडरर हैं सर, इनसे कोई आगे नहीं जा सकता, इनको पता है। तो अभी क्या हो रहा है, विधायक बुलाए जा रहे हैं। तीन सवाल सर मैं बता रहा हूं जो हमने अपडेट निकाला है, उसमें से तीन सवाल कुछ विधायकों से मेरी बात हुई, उन्होंने कहा अगर आप नाम रिवील नहीं करेंगे क्योंकि फिर मेरे लिए परेशानी हो जाएगी नाम रिवील करते ही। एक बार आपने वेटिंग सांसदों का जो जदयू में जाने वाले थे हर्ष जी के ही चैनल पे रिवील किया था, उसके बाद पूरा बिहार में बवाल हुआ था, हम लोग को क्वेश्चन आंसर देना पड़ा है जदयू में। लेकिन तीन जो प्रश्न है वो मैं बता देता हूं कि आपके क्षेत्र में कामकाज कैसा चल रहा है, आ, कामकाज में प्रशासनिक रूप का जो रूप से जो सहयोग था वो किसके समय ज्यादा अच्छा था, जदयू के समय BJP के साथ जब अलायंस था या RJD के साथ। और तीसरा सबसे खतरनाक सवाल सबसे बात में घुमा फिरा के पूछा गया है कि आप लोग जदयू अगर RJD में विलय करेगी तब प्रसन्न होंगे, जदयू अकेले इसी प्रकार से रहेगी तब प्रसन्न होंगे, या BJP के साथ 2024 में अगर अलायंस हो जाता। इसी खबर ने जो क्वेश्चन मार्क है या हमारा अलायंस टूटने से आपको समस्या हुई है, तो लोग कह रहे हैं कि नीतीश कुमार एक तरफ अपने विधायकों का सांसदों का मूड भापना चाहते हैं, दूसरी तरफ वो देखना चाह रहे हैं कि क्या क्या सिचुएशन है। लेकिन तीन दिन पहले सर एक और घटनाक्रम हुआ था जिसने चौंकाया था लोगों को। पहले राजभवन में Sushil Modi जाते हैं, उसके एक घंटे बाद नीतीश कुमार जाते हैं। खैर Sushil Modi जब बाहर निकलते हैं तो परिपक्व नेता की तरह कहते हैं ये एक ऑफिशियल मुलाकात थी, फॉर्मल मुलाकात थी। लेकिन ऐसी तो अभी कोई Bihar में चूंकि घटनाक्रम ही ऐसा नहीं हुआ कि राज्यपाल से आ, मिलने के लिए आपको जो है कोई विशेष सत्र चल रहा हो या कुछ होने वाला हो जिससे आपको जाना पड़े। इसी वजह से ये पूरे बिहार में पिछले चार पांच दिनों से बातें उठने लगी है कि नीतीशवा कहीं फिर पलटी मत मारते हुए, मतलब नीतीश कहीं
लेकिन आप कह रहे हैं कि टूट नहीं हो सकती जेडीयू में नीतीश की मर्जी के बिना, टूट की बात कहाँ है, जाके BJP ज्वाइन कर लेंगे वो। टूट तो वो होता है कि जैसे वहां महाराष्ट्र में हुई है या उद्धव ठाकरे और NCP में जो हुआ है, टूट तो उसको कहते हैं।
हाँ
लेकिन यहाँ तो ऑफिशियली जाएंगे कि साहब पिछली बार हम जेडीयू के सांसद कह देंगे जाके साहब पिछली बार उनसे टिकट पर लड़ते आपकी बार आप दे दो टिकट।
हाँ।
तो मामला तो ये है, क्योंकि BJP के इनके लिए आसान इसलिए है BJP में जाना क्योंकि BJP का कैंडिडेट वहां कोई था नहीं पिछली बार।
हाँ।
तो इन ये तो इनके जो तेरह चौदह सांसद हैं, सोलह, इन सब के लिए तो बड़ा आसान है कि जाएं और भाई इस बार इस बार BJP से टिकट ले लें।
हाँ।
तो मुद्दा तो यह टूट की जरूरत ही कहाँ रहेगी इसमें।
भाई आपने एग्जैक्टली वही बात कही कि बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि टूट सकती है, कोई तोड़ लेगा। मैं वो क्लैरिफाई करना चाहता कि कोई नहीं तोड़ सकता।
हम्म।
नीतीश कुमार ही स्वयं उठ के इधर से उधर जाते रहते हैं, मर्जी है उनकी। जो चार सांसद है सर, उनका नाम सुनिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। जदयू के सांसद दुलाल चंद, दुलाल चंद गोस्वामी, सुनील, सुनील कुमार, चंद्रेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी, जिन पे वही सोलह सौ करोड़ वाला वो चल रहा है ना, जहानाबाद के सांसद, एम्बुलेंस वाला, और अनिल हेगड़े, ये चारों पहुंचे थे।
इनके बारे में थोड़ा सा विस्तार से बताइए कि ये कहाँ कहाँ से सांसद हैं और इनके क्या समीकरण है वहां पे, थोड़ा सा बताइए अगर कुछ जानकारी इसमें।
इसके अलावा जी, एक तो मैंने बता दिया चंद्रवंशी जो है वो सांसद हैं जहानाबाद के। बाकी तीन लोग जो हैं इनके बड़े विश्वाससूत माने जाते हैं कि मतलब जदयू के साथ विषम परिस्थितियों में भी कहते हैं गोस्वामी जी के बारे में कि ये विषम परिस्थितियों में भी रहे हैं। और एक जो है सांसद जो है वो सिवान वाले, वो उनके बारे में कहा जाता है कि वो सामाजिक समीकरण का बड़ा ध्यान रखते हैं। अब यही सामाजिक समीकरण गड़बड़ा रहा है सर सिवान में। सिवान और गोपालगंज में जदयू का अपना बेस नहीं है उतना अधिक। विदाउट BJP जदयू कुछ नहीं कर सकती, इवन RJD के साथ अलायंस के बाद भी।
क्यों, ऐसा क्या है, क्या समीकरण है?
अभी हाँ बता रहा हूं, बता रहा हूं, बता रहा हूं।
हाँ।
वहां पे सर पासवान, ब्राह्मण, भूमिहार, राजपूत और कुशवाहा मिलकर के अड़तालीस परसेंट, फोर्टी एट परसेंट। अब सर फोर्टी एट ये तो तय है अब कि कुशवाहा नीतीश कुमार के साथ नहीं है, तो इस फोर्टी एट परसेंट में सर इधर उधर कुछ हो भी गया तब भी forty five percent, forty four percent, चलिए पांच परसेंट माइनस करें फोर्टी थ्री परसेंट, ये सर विनिंग कॉम्बिनेशन है sir.
हम्म।
Forty three percent vote share is winning combination, क्योंकि हमेशा दस प्रतिशत वोट कम होता है, ऊपर से कुछ निर्दलीय को चला जाता है।
हम्म।
वोटिंग बिहार में वैसे भी साठ सत्तर अस्सी प्रतिशत होती है। उस ओवरऑल भी मैं अगर पिक्चर में बात करूं तो ये जो है बहुत अजीबोगरीब स्थिति बनी हुई है कई कई सांसदों के लिए।
हम्म।
और जब से ये खबर है कि बिहार BJP के दस सांसद रिपीट नहीं होने वाले हैं, तब से जदयू और RJD के कई लोगों में का इंटरेस्ट BJP में बना हुआ है, लगातार दौरे हो रहे हैं, मीटिंग हो रही है। इसको नीतीश कुमार भाप गए कि कहीं ऐसा ना हो मेरे बहुत सारे सांसद लास्ट मोमेंट में हमको छोड़ के चले जाएं, इससे अच्छा एक बार मन टटोल लिया जाए। तो अभी वही चल रहा है।
इनके सबसे यही पूछा गया होगा कि भाई आप बताओ कि सांसदों से कि इस बार जो है RJD के साथ लड़े तो आप जीत पाओगे या नहीं, और BJP के साथ तो खैर जीते ही थे पिछली बार। यही बात सही है।
नहीं पहले तो परसों की बात है, खबर उड़ी कि पांच सांसद के नाम जो है वो काट दिए जाएंगे, लेकिन चूंकि गोस्वामी जी का उस लिस्ट में नाम था, लेकिन गोस्वामी जी मिलने गए, इसके ये भी मतलब निकाले जा रहे हैं कि पहले जो खबर उड़ाई थी पांच सांसद, आज भी कुछ सांसदों के साथ मीटिंग है, तो पहले जो समाचार उड़ाया गया कि इनके टिकट काटे गए, फिर उनको पहले क्यों बुलाया जा रहा है, इसका मतलब है कि वो एक बार भांप ले रहे हैं कि ये कहीं ऐसा तो नहीं कि हवा के रुख का वेट कर रहे हैं कि जिधर हवा रहेगा उसके हिसाब से। तो नीतीश कुमार बहुत फूक फूक के कदम रख रहे हैं। अब ऐसे में अगर सर ये महागठबंधन को
लेकिन मैं यहाँ पर रोक रहा हूं अभिषेक, ये मुझे बताइए कि नीतीश कुमार जो ये काम कर रहे हैं, ये तेजस्वी यादव की तो गैर हाजिरी में कर रहे हैं, वो तो विदेश गए हुए हैं, बताते हैं कि तेईस जून के बाद ही विदेश चले गए थे वो तो, तो उनकी गैर मौजूदगी में हो रहा है ये काम।
हम्म कल आए हैं, हम्म वो कल आए हैं,
मुझे तो लगता है कि कहीं भी ऐसा ना हो विदेश यात्रा छोड़ के बीच में भागे आ जाएं।
नहीं आ गए हैं, कल आ गए हैं वो, ये सारी खबरें, हाँ कल आ गए हैं।
या कल आ गए।
इसमें क्या है ना सर इंपॉर्टेंट, ये जो नीतीश कुमार कर रहे हैं ये कोई पहली बार इस प्रकार का कार्यक्रम नहीं हो रहा है।
हम्म
मैं बताऊं कि बड़ा ही ये कयास इसलिए लगाया जा रहा है, बड़ा ही 2017 में जब वो नालंदा में थे ना, सिमिलर सिचुएशन हुआ था।
हम्म
उन्होंने कहा कि मैं अस्वस्थ हूं तो विधायकों से बातचीत के लिए यहीं आ जाते हैं,
हम्म
फिर विधायकों से बातचीत के लिए यहीं आ गए
हम्म
और सांसदों से भी मीटिंग हुई और तीन दिन बाद सर पलटी मार दी थी।
हम्म हम्म।
अब जरा कल्पना कीजिए, जिस आदमी ने महागठबंधन को होस्ट किया हो बिहार में, वही कल को पलटी मार दे तो क्या यूपीए की और बाकी चीजों की क्रेडिबिलिटी रह जाएगी। मुझे ऐसा लग रहा है कि संभावनाएं बिहार में 2024 के चुनाव के पहले बहुत तेजी से बदल रहा है समीकरण सर।
अच्छा, एक अभी पिछले दिनों टाइम्स now नव भारत ने एक सर्वे दिया है, और ये महाराष्ट्र में जो घटनाक्रम हुआ उससे पहले का सर्वे है, लेकिन चूंकि बिहार में तो ऐसा कोई चेंज नहीं हुआ, तो उसने ये बताया कि अगर इस समय चुनाव हो लोकसभा का तो बिहार में 40 में से एनडीए को 22 से 24 सीटें मिल रही हैं और महाठगबंधन जो है ये इनका, इसे 16 से 18 मिल रही है।
जी
तो ये क्या ये इस क्या इसका संकेत निकालें?
बाईस से चौबीस उन्होंने दी है सर।
22 से 24 एनडीए को और 16 से 18 इनको, मतलब जो निर्दलीय वगैरह के लिए कोई गुंजाइश ही नहीं है उसमें, जीरो है बाकी।
एक हाँ नहीं नहीं ठीक है, ये ठीक बात है।
हम्म
आज से चार या पांच महीने हमने बिहार पे जब बात की थी, शो किया था पहली बार जब ये सारी चीजें चल रही थी, तब भी मैंने कहा था कि BJP जो एनडीए है पच्चीस से अट्ठाईस सीटें जीते।
हम्म
आ, इसमें कोई संदेह नहीं है कि बहुत करीब है आज के समय भी BJP को अपर हैंड है लोकसभा में।
हम्म
उसके कुछ लॉजिकल कारण है सर।
जो माई समीकरण की बात होती है सर, माई समीकरण बड़ा बिखरा हुआ सा है बिहार में आज के समय, क्योंकि मुस्लिम पॉपुलेशन सीमांचल की तरफ शिफ्ट हुआ, चाहे वो गया से हो, जहानाबाद से हो, भोजपुर से हो, वो बहुत सीमांचल की तरफ और बंगाल की तरफ शिफ्ट हुआ। आपको पता है कि वो एक तरफ यूनाइट होते हैं, उनका स्टाइल है वो जहां बसते हैं एक साथ बसने का प्रयास करते हैं। और यादव समीकरण रह गया, तो जहां मुस्लिम समीकरण 77% है, 51% है, 48% है, वहां यादव नहीं है। तो मुस्लिम समीकरण जीता तो लेगा, लेकिन अब आप ये सोचिए कि 19% बिहार में अगर मुस्लिम वोट है और 16%, 17%, 18% जहां पे की बात हो रही है वहां पे 51%, 67%, 77% हो, इसका मतलब है जो तटीय उनको छोड़ दीजिए, जो ग्राउंड वाले इलाके हैं जैसे गया हो गया, रोहतास हो गया, वहां 8%, 9%, 10%, यादव को मिला लिया 25%। नेक्स्ट, ये जो कॉम्बिनेशन है ना वो विनिंग कॉम्बिनेशन नहीं है। इसी वजह से मैंने जो बोला कि रोहतास हो गया, सिवान हो गया, गोपालगंज हो गया, भोजपुर हो गया, ये इलाके BJP के लिए बड़ा फेवरेबल है। उसी प्रकार से पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, वैशाली, मुजफ्फरपुर, ये सभी इलाकों में BJP का अपर हैंड है। हाजीपुर हो गया, वहां भी अपर हैंड है, जमुई में भी। यहां तक कि मुंगेर लोकसभा इस बार जो है, मैं कह रहा हूं सर आपके चैनल पे बहुत बड़ी बात, ललन सिंह के लिए जीतना बहुत ही बहुत ही टफ चीज है, नहीं जीतेंगे, क्योंकि वहां का भूमिहार मुझे नहीं लगता कि ललन को इस बार वोट करने जा रहा है।
अच्छा, मुझे तो ये लग रहा है कि जो ये गठबंधन है, जो ये महागठबंधन है इनका, इसमें RJD इतनी चिंतित नहीं है, सारी चिंताएं जो हैं जेडीयू के अंदर चल रही हैं। RJD तो अपना जहां पर मुस्लिम बहुल है इलाका, वहां पर वो फिर भी पिछली बार भी जो भी उसकी स्थिति रही थी, खैर पिछली बार तो साफ ही थी बिल्कुल, लेकिन वहां पे उसे लगता है कि वो अपने दम पर कुछ करने में सक्षम है। लेकिन जेडीयू वालों को सभी को ये लग रहा है कि हम पिछली बार BJP के साथ तो जीत गए थे, RJD के साथ नहीं जीतेंगे। ये सबसे ज्यादा इनसिक्योरिटी मैक्सिमम उनके मनों में है।
एकदम आपने पूरी तरह से सही बात कही सर, और इसी वजह से ये बातें उठने लगी है। BJP का स्टेट लीडरशिप ने दरभंगा रेजोल्यूशन में एक बात कहा था, 2024 और 2025 में हम नीतीश कुमार के बिना लड़ेंगे। अगर स्टेट लीडरशिप सर में आज हाँ कर दे तो कल नीतीश कुमार विलय करा लेंगे, वापस गठबंधन कर लेंगे। पेच फंसा हुआ है सम्राट चौधरी की वजह से।
हम्म।
यही वो आदमी है जो कहते हैं कि नहीं अब BJP अकेले चलेगी, BJP को जो अलायंस अपने छोटे मोटे ढूंढने होंगे उत्तर प्रदेश के तर्ज पे हम काम करेंगे और नीतीश कुमार को बाहर रखेंगे।
अच्छा, अमित शाह तो लगातार आते हैं, वो भी यही इसी तरह का इशारा करते हैं।
इसी वजह
मेरे ख्याल में जब से ये सरकार बनी है RJD के साथ, इनकी दस महीने में पांच या छह दौरे तो अमित शाह के हो चुके हैं वहां पे, जो मैं देखता रहता हूँ।
सर, सर अमित शाह से भी समस्या नहीं,
और वो कहते हैं कि नीतीश, नीतीश बाबू से तो बिल्कुल हाथ नहीं मिलाना है, वो तो साफ कह रहे हैं। तो सम्राट चौधरी को निश्चित रूप से ऊपर से कहा गया होगा कि हम हाथ नहीं मिलाएंगे, लेकिन जो लोग चाहेंगे BJP से में ज्वाइन करना उन्हें तो ज्वाइन कराया जा सकता है।
नहीं बिल्कुल सही बात।
जैसे आपने चार सांसदों के नाम भी लिए, अगर ऐसे लोग आना चाहेंगे और कहेंगे हमें BJP का टिकट मिल जाए, तो मुझे लगता है इसमें BJP के जो स्टेट में जो हालात है, वहां की जो स्थानीय जो नेता हैं, उन्हें भी कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें।
चंद्रवंशी तो नहीं आएगा इसमें से, जो एक नाम था वो और दो और सांसद है, लेकिन बहुत सारे लगभग छह सांसद हैं जो लगातार BJP के टच में हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। अब जो आपने बात की ना स्टेट लीडरशिप, सब सब बात ठीक है sir, state leadership Amit Shah सब बात ठीक है, लेकिन पता नहीं क्यों Bihar वासियों को, जदयू वालों को और मुझे भी पर्सनली ये फीलिंग लगता है, नरेंद्र मोदी जी के मन में पता नहीं नीतीश कुमार जी के प्रति एक कौन सा सॉफ्ट कॉर्नर है। नरेंद्र मोदी जी जो है ना,
हम्म।
इतने दिनों बाद भी आप देखिए वो अटैक नहीं करते नीतीश कुमार पे। उन्होंने उनका पूरा एमपी का भाषण सुनिए सर, जो उन्होंने भोपाल में दिया था, सब पे उन्होंने बात कर दी, लेकिन नीतीश कुमार को उन्होंने कुछ नहीं।
हम्म। हाँ, वो NCP पे भी बोले थे, शरद पवार पे भी बोले थे वो।
मैं वही कह रहा हूं सर, सब पे उन्होंने बात कही थी, लेकिन नीतीश कुमार को उन्होंने कुछ नहीं कहा था।
हम्म।
यही वो एक चीज है ना जो बेचैन कर रही है BJP के कैडर को कि कहीं पीएम न इंटरेस्टेड हो जाए, वरना डन एंड डस्टेड है कि आप जो प्रयास करना है कीजिए, BJP नहीं तैयार हो रही है कि हम पुनः अलायंस करेंगे, और बहुत सा बहुत मुश्किल हो जाएगा सर। अगर ये अलायंस होता है तो 2024 आप निकाल लेंगे, BJP एक बार फिर से सत्रह की सत्रह अपनी सांसद भी रिटेन कर लेगी, लेकिन 2025 में BJP और जदयू की हार हो के रहेगी, ये मैं लिख सकता हूं सर, गारंटी। इतना एंटी इनकम्बेंसी सर Bihar में परसों स्टूडेंट्स पे जबरदस्त फिर से पुलिस ने लाठीचार्ज किया सर बारिश में, जबकि एकदम शांति शांतिपूर्ण प्रदर्शन था सर।
हम्म, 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 मैंने देखा। हम्म। हम्म।
वो क्या मांग कर रहे हैं सर कि जिस प्रकार से शिक्षा में हर स्टेट में डोमिसाइल चलती है, जो जिस प्रकार से अभी तक चल रही थी उसी प्रकार से चले। आपने फॉर्म फिलअप करवा लिया और पंद्रह दिन बाद आप मुझे कह रहे हैं कि नहीं नहीं नहीं, आप बाहर स्टेट वाले भी बने, तो इतना बीपीएससी कंफ्यूज क्यों है? ये सारे नियमावली तो फॉर्म फिलअप करने से पहले बनने चाहिए थे, और अगर तैयारी का मौका देना है तो हमें प्रॉपर ढंग से दीजिए, क्योंकि यूपी में सुपर टेट चलता है, झारखंड में टेट चलता है, Bihar में पहली बार हुआ। दूसरा, एक से पांचवी क्लास के लिए, मतलब Bihar के शिक्षा मंत्री से ज्यादा, मैं I am sorry I am using this word, लेकिन सनकी या पागल टाइप का जो आप सब यूज करना चाहें, मैंने कभी नहीं देखा। Bihar के शिक्षा मंत्री को पता ही नहीं है कि एक से पांच क्लास में Bihar बोर्ड में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी अलग अलग सब्जेक्ट है ही नहीं, एक ही विज्ञान का सब्जेक्ट।
हम्म। तो सभी, सभी जगह ऐसे होता है।
तो पांचवी क्लास तक सब्जेक्ट अलग होते हैं, आठवीं क्लास तक भी नहीं होते हैं।
आप बताइए सर, ये ये आदमी शिक्षा मंत्री है सर, अब ये बताइए,
सभी साइंस, साइंस में फिजिक्स, साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब आता है। ये तो कॉमन है, बहुत कॉमन सी बात है। हम्म।
लेकिन शिक्षा मंत्री को हमारे पता नहीं है। और ऐसे लोग अगर बिहार के शिक्षा मंत्री हैं तो नीतीश कुमार कहीं कहीं इस बड़बोले आदमी और RJD के कुछ लोगों से बीच बीच में बहुत असहज हो जाते हैं और वही उनकी परेशानी का कारण है। जी।
अच्छा, इसमें जो एक बात ये भी सामने आ रही है कि तेईस जून वाली जो मीटिंग हुई थी उसमें जिस तरीके से राहुल गांधी को हीरो बनाया गया, जहाँ बाकी सारे दलों के नेता जो है राहुल गांधी को हीरो बनाते हुए नजर आए, इससे भी नीतीश, तेजस्वी ये सब लोग परेशान हैं। क्या है इसमें? लालू प्रसाद तो उनकी शादी करवा रहे थे, लालू प्रसाद वो परेशान क्यों है?
तेजस्वी परेशान, हाँ तेजस्वी परेशान नहीं है सर, नीतीश कुमार के थिंक टैंक परेशान है।
हम्म।
सिर्फ नीतीश कुमार नहीं, बहुत लोग हैं जेडीयू में जो कह रहे हैं कि बताइए सबके सामने बोल दिए कि दूल्हा बनो बाराती करो। क्या बिहार के पत्रकार और बाकी लोगों को पता नहीं है कि दूल्हा बनने का मतलब विपक्षी मीटिंग में क्या था और लालू यादव क्या साबित करना चाहते हैं?
हाँ।
एक तरफ चाह रहे हैं कि नीतीश कुमार मुख्यमंत्री की कुर्सी भी छोड़ दें और पीएम भी ना रहे, तो नीतीश कुमार और जदयू क्या करेगा?
हम्म।
तो यही वो बेचैनी है जो फिर से नीतीश कुमार को BJP की तरफ इंक्लाइंड करा रहा है, झुका रहा है। अब यही देखना है नीतीश में वो जो विशेष गुण है कि जब जिसको चाहे दोस्त बना लिए, जब जिसको चाहे दुश्मन बना लिए, क्या फिर से BJP को दोस्त बनाने में कामयाब होते हैं या नहीं, ये देखने वाली बात।
हम्म। अच्छा, बस अब चलते चलते एक बार वो चार जो सांसद जेडीयू के इनकी तरफ जा सकते हैं उनके नाम रिपीट कर दीजिए। <laughs>
<laughs> सर चार का नहीं, दो का नाम रिपीट करूंगा सर। चार में दो
आपने चार, चार बोले अभी पीछे तो।
नहीं, नाम मैंने बोला है, ये चार लोग मिलने गए थे सर, लेकिन दो, देखिए पिछली बार भी आप ही के शो के वजह से मुझे बहुत कॉल आए थे कि सर नाम मत रिवील कीजिए, कहीं ऐसा ना हो।
हाँ। नहीं, देखिए पत्रकारों का काम है, पत्रकारों का काम है कयास और अंदाजे लगाना। हमारे कहने से ऐसा नहीं होता कि सरकारें बदल जा रही हैं।
हाँ
अगर मैं कह दूं कि अखिलेश यादव BJP ज्वाइन कर रहे हैं तो मेरे कहने से BJP ज्वाइन नहीं कर लेंगे वो।
एग्जैक्टली, लेकिन ये बात पता नहीं बिहार के कुछ लोगों को लगता है कि सर इस वजह से हमारा जो है हमारे सांसद जी का इसका पता चला नर घर के रहने घाट के।
हम्म,
लेकिन खैर जो दुलाल चंद गोस्वामी हैं और सुनील कुमार हैं, ये दो नाम सर हैं, लेकिन एक नाम और है
हम्म, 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 हम्म,
जो सर भागलपुर के सांसद हैं और वो न जदयू के हैं न कांग्रेस के हैं, जाति से भूमिहार हैं और एक बहुत बड़ी अभिनेत्री के पिता हैं,
हम्म, हम्म।
नेहा शर्मा के पिता हैं, वो भी BJP.
नेहा शर्मा उसके पिता हैं वो? अच्छा,
जी जी
मुझे नहीं पता था कि नेहा शर्मा बिहार की है।
हाँ ये तो बहुत दिनों से
जो यंगिस्तान वगैरह फिल्मों में आई है वही ना नेहा शर्मा।
हाँ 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 कांग्रेस के नेता हैं, कांग्रेस के वो नेता हैं। पिछले दो दिनों से सर एकदम से चक्कर पे चक्कर उनका दिल्ली के भाजपा ऑफिस में लग रहा है।
अब ये देखना है कि भागलपुर शहनवाज के पास रहता है या नेहा शर्मा के पिता के पास रहता है।
क्या नाम है? नहीं, नाम मैं पूछ रहा था कि क्या नाम क्या है उनके, नेहा शर्मा के पिता का?
जी सर, अनि-, अजीत शर्मा सर,
अजीत शर्मा। हम्म।
हम्म, ये नेता है कांग्रेस के, भागलपुर के।
अच्छा, मतलब भागलपुर के जो कांग्रेस के सांसद हैं ये।
और हम्म ये नेता है, हाँ। ये सबसे बड़ी बात सर, इनके साथ नेहा के साथ दोनों अपनी बेटे के बेटी रोड शो हर बार करती है और ये बहुत जबरदस्त विधानसभा के ये एक्चुअली विधायक हैं सर, और इस बार चाहते हैं कि वो सांसद बने।
अच्छा अच्छा।
कांग्रेस इनको टिकट देना नहीं चाह रही है और मंडल जी है, बोलो मंडल है, हाँ, राजद से, उनको राजद टिकट देना चाहती है। तो ये चाहते हैं कि इन दोनों को बाईपास किया जाए, लेकिन पेंच फंस रहा है सर शहनवाज हुसैन का।
तो क्या ये लोकसभा लड़ना चाहते हैं?
हम्म, ये लोकसभा लड़ना चाहते हैं। अब पेंच फंस रहा है सर शहनवाज हुसैन का। शहनवाज हुसैन क्या चाहते हैं कि शहनवाज हुसैन क्या भाग
शहनवाज हुसैन को तो मुझे लगता है कि BJP ने बिल्कुल भुला दिया है बिहार में। वो तो कुछ से रही नहीं उनकी, तो जब से वो रेप वाला मामला उन पे बना है, मुझे तो लगता है कि शाहनवाज कौन सुनता है दिल्ली में।
आ, ये तो होना नहीं, नहीं सर, ये देखिए मैं एक बात कहता हूं, जिसके ऊपर से संघ का हाथ हट गया उसकी भाजपा पे राजनीति समाप्त हो जाएगी।
हम्म।
मैंने आपको स्टोरी बताई थी ना कि वो मंडल जी अचानक कैसे सांसद बने, एक संघ के पदाधिकारी अचानक लालू प्रसाद यादव के पास पहुंचते और कह रहे हैं मंडल जी को टिकट दे दीजिए भागलपुर से शहनवाज हुसैन के खिलाफ, और 5000 वोट से शहनवाज हुसैन अंततोगत्वा भागलपुर से चुनाव हार गए थे।
हम्म।
तो ये सारी चीजें हैं, राजनीति में चलता रहता है। जी
चलिए देखते हैं क्या होता है। अभी तो बिहार पे नजर बनी रहेगी। बिहार का तो सबसे, मुझे तो ये भी लग रहा है कि अब बेंगलुरु में जो बैठक विपक्ष की होगी उसमें भी नीतीश कुमार भी होंगे नहीं, क्या उसका हिसाब होगा मुझे समझ में नहीं है।
नहीं होंगे सर, नहीं। पहली बात तो बेंगलोर वाली का डेट कैंसिल हो गया है और मुझे नहीं लग रहा है कि नीतीश कुमार अब उस बैठक में जाएंगे सर।
उसमें तो केजरीवाल, ममता बनर्जी, मुझे लगता है शरद पवार भी नहीं जाएंगे, वो भी क्या करेंगे जब।
बैठक की कहानी खत्म, अब क्या जाएंगे सर? मुझे तो यही डाउट लग रहा है कि कहीं शरद पवार छह महीने बाद ये ना बोल दे ये गुगली भी मेरी थी, मैं भी चला विक्रम बेताल की तरह, अब तो मैं चला, वो वाली स्थिति ना हो जाए।
<laughs> चलिए देखते हैं, बिहार पे जो है हमारी नजर बनी रहेगी।
ठीक है सर,
आप जुड़े रहिए हमारे साथ। नमस्कार, जय श्री राम।
जय श्री राम।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।